दोस्तों, भारत की तरफ से मालदीव को जाने वाले आलू, प्याज, टमाटर, गेहूं, चावल और अंडे के बाद अब मालदीव को जाने वाले डेयरी प्रोडक्ट्स को रोकने की तैयारी की जा रही है। आपको बता दें, भारत मालदीव में दूध से बने हुए कई पदार्थ जैसे कि दूध से बनी छाछ, लस्सी, दही, घी, पनीर, ये सारी चीजें भारत मालदीव के अंदर एक्सपोर्ट करता था। 22 में भारत ने मालदीव को सिर्फ डेयरी प्रोडक्ट के माध्यम से करीब 10 मिलियन यूएस डॉलर के एक्सपोर्ट किए थे। लेकिन ये गलती मालदीव के ऊपर बहुत ज्यादा भारी पड़ी देने वाली है, क्योंकि मालदीव ना सिर्फ इससे अपनी अर्थव्यवस्था, अपने लोगों का नुकसान, यहां तक कि आने वाले टूरिस्ट का भी नुकसान करने वाला है। क्या है पूरी रिपोर्ट, I H के इस वीडियो में जानते हैं। बस हमें ये ज्यादा पुरानी बात नहीं है। ऑब्जर्वेटरी ऑफ इकोनॉमिक्स कम्प्लेक्सिटी की रिपोर्ट के मुताबिक भारत नहीं साल 2021 में मालदीव को करीब है 12.4 एक्सपोर्ट किए थे। इसमें दूध से बनी हुई तमाम चीजें भारत में एक्सपोर्ट्स की। इसके अलावा जैसा कि रिपोर्ट में आप देख सकते हैं, हसन मिल्क यूनियन ने मालदीव के अंदर मिल्क को एक्सपोर्ट करने का काम शुरू किया ताकि मालदीव में और ज्यादा मिल्क को एक्सपोर्ट किया जाए। और ये मालदीव की टूरिस्ट इंडस्ट्री के लिए बहुत ज्यादा है, क्योंकि जब गर्मियों का समय आता है तो मालदीव के अंदर दूध से बनी हुई चीजें बहुत ज्यादा सेल की जाती है और टूरिस्ट बहुत ज्यादा चीजें कौन सी एम करते हैं। और जनरली भी देखा जाए तो गर्मियों के समय में लोग ज्यादा खाना नहीं खाते हैं, बल्कि ज्यादातर का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन मालदीव की तरफ से कोई गलती कर नुकसान है। मालदीव को इस इंडस्ट्री में भी उठाना पड़ेगा, जिसकी वजह से टूरिस्ट को वो फैसिलिटीज नहीं मिल पाएगी जो वह चाहते हैं, और दुनिया के अलग-अलग देशों से आने वाले टूरिस्ट भी मालदीव के अंदर आना छोड़ देंगे। वहीं मालदीव से थोड़ी ही दूर पर lakshadweep है, जहां पर दुनिया भर की ऐसी तमाम फैसिलिटीज मिल जाएगी, क्योंकि यह भारत का हिस्सा है और तमाम कनेक्टिविटी जी तमाम तरह की भारतीय कंपनियां डायरेक्टली वो चीज एक्सपोर्ट करेंगे lakshadweep के अंदर बिना किसी रोक टोक के। तो इस तरह सीधे भारत को फायदा मिलने वाला है। और मालदीव जो अभी चीन की गोद में बैठा हुआ और लगातार चीन का समर्थन दे रहा है, चाहे वो स्पाइस शिप हो या फिर चीन से लोन लेना है या फिर चीन का खुलकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर समर्थन करें, इन सभी चीजों में चीन का साथ दे रहा है, तो भारत आखिर मालदीव का साथ क्यों देगा? और सिर्फ इतना ही नहीं है, भारत के डेयरी इंडस्ट्री लगातार बढ़ाती चली जा रही है। साल 2022 और 23 में भारत में ही बांग्लादेश, यूएई, सऊदी अरेबिया, यूएसए और भूटान जैसे देशों को डेयरी प्रोडक्ट एक्सपोर्ट किए थे।